साथियों नमस्कार, आप सभी का अमृत कृपा संस्थान के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। मैं राम सिंह सरावग, सहायक आचार्य, राजस्थान कॉलेज शिक्षा। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में देखा कि हम एक भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा कर रहे हैं, महत्वपूर्ण चैप्टर पर चर्चा कर रहे हैं, सिंधु घाटी सभ्यता। इसके दो टॉपिक हमने पहले के वीडियो में अध्ययन किए हैं, जिसमें इस सभ्यता के जो प्रारंभिक खोज थी उसके बारे में जानकारी थी और इसके नामकरण व इसकी विशेषताओं के बारे में हमने अध्ययन किया था। इस वीडियो में हम इस सभ्यता के कालक्रम पर चर्चा करेंगे, जहां से अनेक बार प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। कालक्रम की अगर हम बात करें तो अनेक प्रकार के प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं और विभिन्न विद्वानों ने अपने अलग-अलग मत इस पर दिए हैं। कहने का तात्पर्य है कि जो पुरातत्वविद और इतिहासकार हैं वो इसके कालक्रम के लिए एक मत नहीं है, उसमें मत विभिन्न पाया जाता है। और हम अपनी परीक्षा के दृष्टि से जो महत्वपूर्ण तिथि क्रम है उसका अध्ययन करेंगे और इस दृष्टि से इसमें हम लगभग छः से सात जो तिथि क्रम महत्वपूर्ण हैं उन्हीं का अध्ययन करेंगे। पहले सर्वप्रथम हम सर्वप्रथम इस जो सभ्यता है इसका कालक्रम जॉन मार्शल के द्वारा किया गया, यानी तिथिक्रम के क्रम में पहला जो प्रयास था वो किया गया जॉन मार्शल के द्वारा। जॉन मार्शल ने इस सभ्यता का जो कालक्रम था वो 3250 ईसा पूर्व से 2750 ईसा पूर्व बताया। और ये जो कालक्रम था वो मार्शल ने मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो सामग्री थी उसके विश्लेषण के आधार पर तय किया था। तो पहला प्रयास जो था वो जॉन मार्शल ने किया। 3250 ईसा पूर्व से 2750 ईसा पूर्व उन्होंने इसका कालक्रम दिया और वो जो कालक्रम उन्होंने तय किया वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो सामग्री थी उसके गहन अध्ययन के पश्चात किया। दूसरे क्रम में हम जाएं तो डीपी अग्रवाल व रोमिला थापर, इनका नाम आता है। इन दोनों ने जो अपना मत दिया कालक्रम से संबंधित है, उसमें जो कार्बन चौदह पद्धति है, जिसमें जीवास, किसी वस्तु में जीवाश्म के, जीवाश्म की उपस्थिति के आधार पर उसकी आयु तय की जाती है। इस कार्बन चौदह पद्धति के आधार पर डीपी अग्रवाल और रोमिला थापर ने इस सभ्यता का कालक्रम तेईस सौ से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व बताया, जो कि अनेक बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा गया है। इसी क्रम में अगर हम तीसरे तथ्य की ओर प्रकाश डालें तो आलचिन एंड आलचिन का मत महत्वपूर्ण है। आलचिन एंड आलचिन ने कोट दीची व कालीबंगा, इन दोनों स्थलों से प्राप्त जो वस्तुएं हैं उसके सर्वेक्षण के आधार पर, उसके अध्ययन के आधार पर इसका कालक्रम तय किया था और ये उन्होंने 2150 से 1750 ईसा पूर्व तय किया। यानी आलचिन एंड आलचिन ने जो कालक्रम बताया वो 2150 से 1750 ईसा पूर्व के मध्य बताया और ये निर्धारण उन्होंने कोटदीची जो कि सिंध पाकिस्तान में स्थित है और कालीबंगा जो कि राजस्थान के हनुमानगढ़ में स्थित है, इन दोनों स्थलों से, इन दोनों बस्तियों से जो इस सभ्यता की वस्तुएं पुरातत्व को मिली उसके विश्लेषण के आधार पर तय किया। चौथे क्रम में नाम आता है मेके का, अर्नेस्ट मेके। इन्होंने इस सभ्यता का कालक्रम 2800 से 2500 ईसा पूर्व बताया।
पांचवें क्रम में जो महत्वपूर्ण है उसमें पिगट व व्हीलर का नाम आता है। इन्होंने जो तिथि क्रम दिया इस सभ्यता के लिए, कालक्रम बताया, वो 2500 से 1500 ईसा पूर्व निर्धारित किया। इसी क्रम में एक नाम आता है सी जे गैड का। सी जे गैड, उन्होंने जो कालक्रम दिया वो जो इस सभ्यता की जो मोहरें मिली हैं यहां से, उनके विश्लेषण के आधार पर उन्होंने अपना तिथि क्रम या कालक्रम तय किया और वो दिया उन्होंने 2350 से 1750 ईसा पूर्व। तो इस प्रकार ये छह कालक्रम हो गए। एक और हम इसमें शामिल कर लेते हैं, माधव स्वरूप वत्स, जो हमारे लिए उपयोगी है, 3500 से 2700 ईसा पूर्व। तो इस प्रकार कालक्रम की बात करें तो जो प्रश्न हमारे लिए महत्वपूर्ण हैं, आए हुए हैं और आ सकते हैं, उसका हम अध्ययन कर रहे हैं। तो पहले सब सर्वप्रथम जॉन मार्शल ने इसका तिथि क्रम निर्धारित किया मोहनजोदड़ो से प्राप्त सामग्री के विश्लेषण के आधार पर 3250 ईसा पूर्व से 2750 ईसा पूर्व। दूसरे क्रम में डीपी अग्रवाल और रोमिला थापर ने कार्बन 14 पद्धति जो है उसके आधार पर उन्होंने 2300 से 1750 ईसा पूर्व इसका कालक्रम बताया। तीसरे क्रम में आलचिन एंड आलचिन ने कोटदीची व कालीबंगा से जो वस्तुएं मिली उसके विश्लेषण के आधार पर, उसके अध्ययन के पश्चात 2150 से 1750 इसका कालक्रम बताया। चौथे क्रम में मैके महोदय ने, अर्नेस्ट मैके ने इसका कालक्रम जो बताया वो 2800 से 2500 ईसा पूर्व बताया। इसी क्रम में पिगट और व्हीलर ने इसका कालक्रम 2500 से 1500 ईसा पूर्व के मध्य बताया। सीजे गैड ने इसका जो कालक्रम तय किया वो यहाँ की जो मुद्राएं या मोहरें मिली उसके अध्ययन के पश्चात उन्होंने ये 2350 से 1750 ईसा पूर्व निर्धारित किया। माधव स्वरूप वत्स ने 3500 से 2700 ईसा पूर्व के मध्य इसका कालक्रम तय किया। तो इस प्रकार से सात ये कालक्रम हमारे सामने हैं जो तय किए गए विभिन्न विद्वानों के द्वारा। अब इसका अगर एक हम सामूहिक एक निष्कर्ष निकालें तो हम ये कह सकते हैं कि मुख्य रूप से 2600 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व के मध्य इसका कालक्रम हम रख सकते हैं। यानी जो कालक्रम है वो 2600 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व हम निर्धारित कर सकते हैं। लेकिन अपने को ये तो एक इसका एक सामूहिक कैलकुलेशन है, बाकी प्रश्न जो पूछा जाएगा वो किसी मत से संबंधित पूछा जाएगा, किसी विद्वान के मत से संबंधित पूछा जाएगा, चाहे वो कार्बन चौदह पद्धति का पूछें या इनमें से किसी विद्वान का नाम लेकर के आपसे पूछा जाएगा, इन्हीं पर अपना प्रश्न होगा। अब अगला जो अपना इसमें टॉपिक है वो है सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार। इस पर भी अनेक प्रश्न पूछे जाते हैं और ये बेहद महत्वपूर्ण एक बिंदु है इस चैप्टर का। अब देखिए, विस्तार की अगर हम बात करें तो विस्तार के क्रम में अगर हम देशों की बात करें कि कौन-कौन से देशों में ये सभ्यता फैली हुई है, उस समय थी, वर्तमान में कौन-कौन से देश इसमें शामिल हैं, तो ये तीन देशों से इसके साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। पहला अफगानिस्तान, दूसरा पाक और तीसरा देश भारत, जहां से इसके साक्ष्य मिले हैं। तो इस प्रकार से कुल तीन देशों से इस सभ्यता के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। और अभी तक वर्तमान स्थिति की अगर हम बात करें तो लगभग यानी 1500 के आसपास स्थल खोजे जा चुके हैं अभी तक। और इन पंद्रह पंद्रह सौ में से ये जो अफगानिस्तान है, यहाँ से सिर्फ दो स्थल प्राप्त हुए हैं और वो स्थल हैं सोरतुघई व मुंडीगाक। ये थोड़ा हमें दिख नहीं रहा है तो इसको थोड़ा छोटा करके लिख देते हैं। सोरतुघई व मुंडीगाक, ये दो स्थल मिले हैं इसके अफगानिस्तान से। पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो यहां से यानी लगभग 500 के आसपास स्थल अभी तक खोजे जा चुके हैं यहां पर। और ये जो 500 स्थल हैं वो पाकिस्तान के विभिन्न प्रांतों से प्राप्त हुए हैं, मिले हैं। और अगर मुख्य रूप से अगर हम बात करें पाकिस्तान की तो इसके जो तीन प्रांत हैं वहां से इसके मुख्य स्थल प्राप्त हुए हैं, जहां से बलूचिस्तान, सिंध, बलूचिस्तान और सिंध। तीसरा है पाकिस्तान का जो पंजाब प्रांत है। भारत के पंजाब से भी इसके साक्ष्य मिले हैं तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत से भी इसके स्थल प्राप्त हुए हैं। इन पाकिस्तान में जो मुख्य स्थल हैं वो इन तीन प्रांतों से हमें मिलते हैं। ये मिट गया अपना, इसको दोबारा लिख लेते हैं। अब देखिए इस पर भी कई बार जो महत्वपूर्ण स्थल हैं उस कहाँ स्थित हैं इस पर प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो अगर हम बलूचिस्तान की बात करें तो यहाँ राना गुंडई, सुतका गेंडोर, डाबरकोट, बालाकोट, सोतका कोह और दम्ब सादात, ये जो स्थल हैं मुख्य मुख्य स्थल, मुख्य बस्तियां जिस पर प्रश्न आते हैं वो मिली हैं पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत से। राना गुंडई, सुतका गेंडोर, डाबरकोट, बालाकोट, सोतका कोह और दम्ब सादात। अब अगर हम बात करें इसके पाकिस्तान के सिंध प्रांत की, तो यहां से जो महत्वपूर्ण स्थल है मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो, जुदेर जोदड़ो, कोट दीजी, आमरी, अली मुराद, ये जो स्थल हैं वो पाकिस्तान के सिंध प्रांत से मिले। मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो, जुदेर जोदड़ो, कोटदीची, आमरी और अली मुराद। अब हम पंजाब की बात करें, पंजाब प्रांत की, तो पाकिस्तान के पंजाब से जो महत्वपूर्ण स्थल है उसमें हड़प्पा जो सर्वप्रथम खोजा गया स्थल है। इसके बाद सराय खोला, डेरा इस्माइल खान, रहमान ढेरी, ये पंजाब से प्राप्त स्थल हैं जो पाकिस्तान से मिले हैं। अब अगर हम बात करें इसके भारत से प्राप्त स्थानों की, तो वो एक बड़ा बिंदु है, लेकिन मुख्यतः भारत से जो इसके इसकी बस्तियां मिली हैं, इसके स्थल प्राप्त हुए हैं खोज में, वो हम मैप में देखेंगे। मैप में अगर हम बात करें तो भारत में जो इसका स्थल प्राप्त हुआ है वो सबसे उत्तर में जो है वो मांडा, ये मिला है जम्मू कश्मीर से। और उसके पश्चात यानी जम्मू कश्मीर एक स्टेट हो गया जहां से एक ही स्थल प्राप्त हुआ इसका मांडा से। बाद में नीचे आते हैं तो इस क्रम में पंजाब, पंजाब से नीचे आते हैं तो हरियाणा से इसके स्थल मिले हैं। फिर ये राजस्थान का जो स्थान है यहाँ से मिले हैं, फिर गुजरात से इसके स्थल मिले हैं, फिर महाराष्ट्र से इसके स्थल मिले हैं और यूपी से मिला है। तो कुल मिला के अपने पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह और सात, यानी भारत के कितने स्टेट हो गए? भारत के यानी सात राज्यों से इस सभ्यता के स्थान हमें प्राप्त हुए, यानी भारत के सात राज्यों में इस सभ्यता का विस्तार मिलता है। अब सात राज्यों में विस्तार मिलता है तो सर्वाधिक स्थल कहां से मिले हैं, ये भी एक प्रश्न बनता है। तो सर्वाधिक जो स्थल प्राप्त हुए हैं अभी तक वो हुए हैं भारत के गुजरात से, यानी भारत में सात राज्यों से मिले हैं और सर्वाधिक जो है वो भारत में गुजरात से प्राप्त हुए हैं इसके स्थल।
तो ये हो गई इसकी विभिन्न देशों में प्राप्त स्थलों की चर्चा या इसका विस्तार। अब अगर हम इसका बात, इसकी विस्तार की चर्चा करें तो विभिन्न जो विद्वान हैं उनका मत है कि ये जो वर्तमान स्थिति है इसमें इसका जो विस्तार है वो लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर में है। यानी हालांकि कुछ पुस्तकों में पंद्रह लाख वर्ग किलोमीटर भी मिलता है या कोई और मत भी प्राप्त हो सकता है, लेकिन जो एनसीईआरटी है, यानी जो एनसीईआरटी की पुस्तकें हैं उसमें अगर हम देखें तो उसमें ये तेरह लाख वर्ग किलोमीटर इसका विस्तार मिलता है। तो हमें वही कंसिडर करना है, वही शामिल करना है, परीक्षा की दृष्टि से यही अपने लिए उपयोगी है। अब ये जो तेरह लाख वर्ग किलोमीटर का पंद्रह सौ से अधिक स्थल जो प्राप्त हुए हैं, इसके हमने देशों के अनुसार और देशों में भी भारत और पाकिस्तान, अफगानिस्तान में जो महत्वपूर्ण स्थान है उसकी चर्चा कर ली, विस्तार की बात कर ली। अब इस पर एक प्रश्न आता है उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम के जो स्थल हैं उनसे संबंधित, यानी अंतिम जो छोर हैं चारों दिशाओं के, वहां कौन से स्थान या बस्तियां थी, उनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सबसे उत्तर की अगर बात आती है, थोड़ा हम कलर चेंज कर लेते हैं। तो जैसा कि हमने चर्चा की, सबसे उत्तर में जो स्थल है वो है मांडा, और ये कहाँ था, हमने इसकी चर्चा की, ये जम्मू कश्मीर में है। जम्मू कश्मीर में भी कौन सी नदी के किनारे पर? चिनाब नदी के किनारे पर है। और सबसे पश्चिम के स्थल की अगर हम बात करें तो यह है पाकिस्तान के अंदर सोतका गेडोर। ये जो है ये पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है और नदी जो है जहां ये स्थित है, मिला है, दास्क नदी। दक्षिण के बिंदु की अगर हम चर्चा करें, जहां दक्षिण का इसका सबसे दक्षिण का पॉइंट है, तो वो है देमाबाद।
ये परवरा नदी पर महाराष्ट्र में स्थित है। पूर्व की अगर हम बात करें तो जो पूर्व में इसका जो स्थल है वो मिला है आलमगीरपुर, और ये जो स्थान है ये हिंडन नदी के किनारे पर स्थित है, यूपी में। तो इस प्रकार से इसके उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम के चारों स्थल हो गए। इसको अगर हम ऐसे मिलाएं तो ये एक ट्रायंगल बनता है इसके विस्तार का। जैसा कि इसके विस्तार की एक बात आती है तो एक प्रश्न पूछा जाता है, इस सभ्यता का जो स्वरूप है वो किस प्रकार का है, तो किस प्रकार का है, त्रिभुजाकार। तो ये ट्रायंगल बन रहा है। अब इसमें जो लंबाई की बात आती है तो ये उत्तर से दक्षिण है 1600 किलोमीटर, और पूर्व से पश्चिम की बात करें तो ये चौड़ाई है इसकी 1400 किलोमीटर के आसपास। तो 1600 किलोमीटर ये उत्तर से दक्षिण और 1400 किलोमीटर के आसपास है पूर्व से पश्चिम इसकी चौड़ाई है। यानी क्षेत्रफल हो गया इसका लगभग 13 लाख वर्ग किलोमीटर। अब कई बार प्रश्न पूछते हैं स्टूडेंट कि 1400 और 1600 तो ये तो बहुत होता है, ये 1300 ही कैसे, तेरह सॉरी तेरह सौ लिख दिया मैंने, ते, तेरह लाख, कि भाई ये तेरह लाख कैसे हुए, तो 22 लाख से भी ऊपर होता है। तो देखिए यहाँ पर एक तथ्य हमारे सामने है कि भाई ये त्रिभुजाकार है और लंबाई गुणा चौड़ाई के माध्यम से हम इसका क्षेत्रफल नहीं निकाल सकते, क्योंकि लंबाई गुणा चौड़ाई करते हैं तो सही है, ये 22 लाख से 22 लाख वर्ग किलोमीटर से कुछ अधिक इसका उत्तर आता है, लेकिन वास्तव में इसका जो स्वरूप है वो त्रिभुजाकार है, इसलिए हम उस सूत्र को यहाँ नहीं अप्लाई कर सकते। तो इसका जो क्षेत्रफल है हमें तेरह लाख वर्ग, लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर मानना है, तय करना है। तो विस्तार की बात करें तो तेरह लाख वर्ग किलोमीटर की ये सभ्यता अपने आप में विश्व की जितनी भी प्राचीन सभ्यताएं हैं उसमें सबसे विस्तृत मानी गई है। इसके थोड़ा सा आगे हम चलें तो यहाँ पर जो है मेसोपोटामिया, और थोड़ा इससे आगे और चलें तो यहाँ है मिस्र की सभ्यता। इस क्रम में हम यहाँ नहीं करके इसको यहाँ मान लेते हैं और फिर थोड़ा सा यहाँ मान लेते हैं, यानी ये मिस्र की सभ्यता और ये मेसोपोटामिया, इन दोनों को अगर हम मिला भी दें तो इससे भी लगभग दस गुना बड़ी ये हड़प्पा सभ्यता या हमारी सिंधु घाटी सभ्यता है विस्तार के आधार पर। ये अपने लिए ये जो ट्रायंगल बनाया है, ये अगर कोई बंधु सिविल सर्विस की तैयारी कर रहा है और विस्तार से संबंधित पर्सन आता है तो इस प्रकार का डायग्राम हम बनाते हैं वहाँ पर, तो ये वास्तव में ये ध्यान आकर्षण करने वाला एक बिंदु हो सकता है आपके लिए।
तो इस प्रकार साथियों, हमने इस सभ्यता से संबंधित जो इस वीडियो में दो बिंदुओं पर चर्चा की, इसके विस्तार पर और इसके नामकरण पर। और अगले वीडियो में हम इसके जो अन्य महत्वपूर्ण स्थल हैं उनके या उनसे जो प्राप्त सामग्री है उस बिंदुओं पर चर्चा करेंगे, उस पर अध्ययन करेंगे। अतः आप सभी इस वीडियो को देखें और उसमें आपके जो सुझाव हैं वो हमारे लिए महत्वपूर्ण हैं, अपेक्षित हैं। सभी को धन्यवाद।